Sarveshvardayal सक्सेना की कविता में दलितों पर हो रहे अन्याय की टूटन तथा तरप भी है, विद्रोह भी है तो सामाजिक चेतना का ओजपूर्ण आह्वान भी है। साथ ही उनके भीतर एक संवेदनशील और रूमानी मन भी है। तो आइए यह कविता सुनकर उनके उस रूमानी मन को समझने की कोशिश करते हैं। कविता का शीर्षक है, तुम्हारे साथ रहकर। तुम्हारे साथ रहकर अक्सर मुझे ऐसा महसूस हुआ है कि दिशाएँ पास आ गई हैं, हर रास्ता छोटा हो गया है, दुनिया सिमटकर एक आंगन सी बन गई है जो खचाखच भरा है, कहीं भी एकांत नहीं, न बाहर न भीतर। हर चीज़ का आकार घट गया है, पेड़ इतने छोटे हो गए हैं कि मैं उनके शीश पर हाथ रखकर आशीष दे सकता हूँ। आकाश छाती से टकराता है, मैं जब चाहूँ बादलों में मुंह छिपा सकता हूँ। तुम्हारे साथ रहकर अक्सर मुझे महसूस हुआ है कि हर बात का एक मतलब होता है, यहाँ तक कि घास के हिलने का भी, हवा का खिड़की से आने का और धूप का दीवार पर चढ़कर चले जाने का। तुम्हारे साथ रहकर अक्सर मुझे लगा है कि हम असमर्थताओं से नहीं, संभावनाओं में घिरे हैं। हर दीवार में एक द्वार बन सकता है और हर द्वार से एक पूरा का पूरा पहाड़ गुजर सकता है। शक्ति अगर सीमित है तो हर चीज़ अशक्त भी है। भुजाएं अगर छोटी है तो सागर भी सिमटा हुआ है। सामर्थ्य केवल इच्छा का दूसरा नाम है। जीवन और मृत्यु के बीच जो भूमि है वह नियति की नहीं, मेरी है।